हेलो डियर स्टूडेंट्स, मैं शुभम राजपूत एक बार फिर से आपका स्वागत करता हूं सक्सेस क्लासेस Technical Education के ऑनलाइन प्लेटफॉर्म पर। स्टूडेंट, आज हम आपके लिए लेकर आए हैं जो आपकी Non Linear Partial Differential Equation थी उनसे रिलेटेड कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चन। तो स्टूडेंट, जो हमारा लास्ट लेक्चर था उसमें हमने जो हमारे पास सेकंड जो हमारे पास Non Linear Partial Differential Equation थी तो हमने चार पीट मेथड का डिस्कशन किया था और उसके न्यूमेरिकल प्रॉब्लम आपको करने सिखाए थे। उसके अंदर हमारे पास क्या होता है कि दो दो नंबर के कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चन होते हैं जो कि छोटे क्वेश्चन होते हैं, तो वो भी हमारे पास नॉन लीनियर इक्वेशन से आ जाते हैं। टू मार्क्स का एक या दो क्वेश्चन एवरी ईयर आ जाता है। तो आज हम क्या करेंगे, उन्हीं क्वेश्चन को सॉल्व करने की कोशिश करेंगे। हमारे पास दो से तीन मेथड होते हैं। जैसे नॉन लीनियर इक्वेशन का सोल्यूशन करने के लिए हमारे पास नॉन लीनियर की एक या दो इंपॉर्टेंट फॉर्म होती है जहाँ से हमारे पास क्वेश्चन बन जाता है। साथ ही साथ एक हमारे पास कोशी मेथड ऑफ कैरेक्टरिस्टिक होता है, उसका भी क्वेश्चन दो नंबर में कभी कभी पूछ लिया जाता है। तो लास्ट लास्ट ईयर भी पूछा गया था Cauchy Cauchy method of characteristic, ठीक है। तो स्टूडेंट, आज का जो हमारा टारगेट रहने वाला है, हमें उसमें क्या क्या कवर अप करना है हम आपको बता देते हैं। एक तो आपको Non Linear Partial Differential Equation के हमारे पास दो स्टैंडर्ड फॉर्म होती हैं, तो उन स्टैंडर्ड फॉर्म को समझना है और उनके मेथड को लगाना सीखना है। उनके ऊपर एक या दो वैरायटी के क्वेश्चन बन जाते हैं, वो आपको बता देंगे हम, और दो नंबर का क्वेश्चन वहां से आपका ईजिली मिल जाता है। दूसरा हमारे पास एक आता है कोशी मेथड ऑफ कैरेक्टरिस्टिक। ये भी अपने आप में एक अलग मेथड होता है। ये मेथड जब भी दिया जाता है तो मोस्टली नाम से दिया जाता है, तो इसमें आपको पहचान करने की दिक्कत नहीं होगी। मोस्टली ये मेथड आपका नाम से दे दिया जाता है। तो स्टूडेंट, हमने सबसे पहले आपको बताया था लास्ट लेक्चर में भी कि Non Linear Partial Differential Equation क्या होती है, क्योंकि उससे पहले आपने जितनी भी इक्वेशन पढ़ी थी वो सब लीनियर पार्शियल Differential Equation थी। देखिए, लीनियर में क्या होता है, हमारे पास जो आपके फर्स्ट ऑर्डर पार्शियल डेरिवेटिव हैं या सेकंड ऑर्डर पार्शियल डेरिवेटिव हैं वो सिर्फ एक ही डिग्री में आते हैं और कहीं पर भी उनकी मल्टीप्लीकेशन आपको नहीं मिलती है। जैसे आपका P क्या होता है, first order partial derivative with respect to x, Q क्या होता है, first order derivative with respect to y, R क्या होता है, first order second order derivative with respect to x, S क्या होता है, second second order derivative with respect to x and y, T क्या होता है, second order derivative with respect to y. तो वो सब क्या होते थे, वहां पर ऑर्डर तो बदल सकता है, ऑर्डर तो कितना भी हो सकता है क्योंकि हायर ऑर्डर थी, लेकिन हमारे पास क्या थी कि डिग्री हमेशा वहां पर बनी थी और कहीं पर भी जो आपके ये डेरिवेटिव्स थे, चाहे वो पी क्यू आर था, एस था, टी था, उनकी कहीं पर भी मल्टीप्लाई होकर नहीं दे रखी थी। मतलब वो कहीं भी ऐसा नहीं था पी स्क्वायर दे रखा हो, क्यू स्क्वायर दे रखा हो या एस स्क्वायर टी स्क्वायर, या कहीं पर P into Q R into T इस टाइप का आपको दे रखे हो। तो नॉन लीनियर इक्वेशन की सबसे बड़ी पहचान यही होती है कि वहां पर पी और क्यू या मतलब फर्स्ट या सेकंड ऑर्डर डेरिवेटिव जो भी होते हैं वो क्या होते हैं, एक से ज्यादा पावर में दिए हुए होते हैं, या फिर कहीं पर उनकी मल्टीप्लीकेशन आपको करके दी हुई होती है। देखिए, उनके लिए हमारे पास स्पेसिफिक मेथड होते हैं। जैसे हमने एक बताया था कि चार पीट मेथड था, चार पीट मेथड भी मोस्टली नाम से ही पूछ लिया जाता है। आज इनका सोल्यूशन करने के छोटे छोटे आपको क्वेश्चन हम कराएंगे, सिंपल क्वेश्चन बिल्कुल उनके स्टैंडर्ड फॉर्म के ऊपर बेस कराएंगे। तो स्टूडेंट देखिए, हम Non Linear Partial Differential Equation की हम बात कर रहे हैं, तो आपको बिल्कुल स्टैंडर्ड क्वेश्चन बिल्कुल सिंपल से हम आपको कराएंगे इसके लिए।
आइए स्टूडेंट बात करते हैं। देखिए पहला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर है, क्या दिया गया है, ये कहा गया solve the partial differential equation under root P under root Q equal to one. तो स्टूडेंट देखिए मैं आपसे पहले बना, बताना चाहूंगा, देखिए आपके पास जो non linear partial differential equation है, non linear partial differential equation, differential equation, तो देखिए अलग अलग फॉर्म की होती है, अलग अलग आपके पास डिफरेंट डिफरेंट काइंड की होती है, स्टैंडर्ड फॉर्म्स इसकी होती हैं। तो आप लिखेंगे फॉर्म वन, एक या दो फॉर्म की ही ज़्यादा आती है तो मैं करा देता हूँ, F P Q equals to zero. ये हमारे पास फॉर्म होती है कि जब हमारे पास पी और क्यू का ही कोई फंक्शन दे रखा हो, ठीक है। तो हम देखिए सॉल्यूशन क्या लिखते हैं, हम सॉल्यूशन यहाँ पर लिखते हैं, ड्राइव करने की आपको जरूरत नहीं है। सॉल्यूशन लिखते हैं z equals to A x plus B y plus C. इस सॉल्यूशन को आप लिखते हैं और b को किसकी टर्म में लिखते हैं, ए की टर्म में लिखकर यहाँ पर आपका ये सॉल्यूशन आपको मिल जाता है जब आपकी इक्वेशन केवल p और q में दी हुई हो। ये आपकी फर्स्ट काइंड की non linear partial differential equation है, मतलब जब आपको इक्वेशन सिर्फ किस में दे रखी हो, p और q में दे रखी हो। तो हमने बताया सॉल्यूशन का फॉर्मूला क्या होता है, A x plus B y plus C, जहां b क्या होता है, a का कोई फंक्शन बन जाता है, ठीक है। तो देखिए अब इसके ऊपर बेस्ड हमारा एक क्वेश्चन है, क्या दे रखा है हमारे पास, solve the partial differential equation under root P under root Q equals to. अब एग्जाम में इसकी पहचान कैसे करें, देखिए यहाँ पर आपको p की पावर क्या दे रखी है, अंडर रूट यानी वन बाई टू, q की पावर भी क्या दे रखी है, अंडर रूट यानी वन बाई टू। जबकि आपने क्या कहा था कि जो आपके पास लीनियर Differential Equation होती है वो हमेशा एक एक क्या होती है, एक डिग्री में होती है। यहाँ पर डिग्री आपको वन बाई टू दे रखी है और यहाँ पर भी डिग्री आपको वन बाई टू आपको यहाँ पर दे रखी है। हालांकि दोनों साइड का स्क्वायर करके आप सिंगल डिग्री में कन्वर्ट करेंगे तो देखिए क्या आ जाएगा, पहले का स्क्वायर पी आ जाएगा, दूसरे का क्यू, जब इसका आप गुणा करेंगे तो टू पी क्यू इसके साथ में आ जाएगा, two P Q under root, तो उसकी डिग्री क्या हो जाएगी, बढ़ जाएगी। तो आपको क्या करेंगे, देखिए कहीं भी पी और क्यू अगर मल्टीप्लाई में दे रखे होते हैं तो मतलब आप समझ जाते हैं वहां पर क्या होता है कि वो इक्वेशन नॉन लीनियर हो जाती है। तो ये लीनियर नहीं है, कैसी है, नॉन लीनियर इक्वेशन। तो आपने लिखा we have partial differential equation, partial differential equation, partial differential equation, देखिए क्या है हमारे पास, F P Q equal to zero. इस फॉर्म में दे रखी है, खाली सिर्फ पी और क्यू में दे रखी है, कांस्टेंट में दे रखी है। तो आप मान लीजिए let the solution is, let the solution is z equals to A x plus B y plus C. अब देखिए आप क्या करेंगे, इस इक्वेशन के अंदर जो हमारे पास इक्वेशन दे रखी है, आ, ये भी है partial differential equation under root P under root Q equals to, ये हमारे पास ये आ गई। तो आप देखिए क्या करेंगे, इसके अंदर पी की जगह ए रखते हैं और क्यू की जगह बी। तो क्या रखेंगे, putting P equals to A, Q equals to B in equation one. ये आपका सॉल्यूशन मान लेते हैं हम। जब ये रखेंगे आप क्या आ जाएगा, under root A under root B equals to one, इसका मतलब under root B equals to one minus under root A, इसका मतलब B equals to one minus under root A का स्क्वायर। तो बी की वैल्यू किसके टर्म में आ जाती है, देखिए ए की टर्म में आ जाती है। तो आप लिखेंगे सॉल्यूशन इज, अभी अभी आपने लिखा भी था, solution is z equals to A x plus B y plus C. Z A x आ गया, बी की वैल्यू कितनी आ गई, one minus under root A का होल स्क्वायर प्लस सी। ये क्या आ जाएगा आपका आंसर आ जाएगा। देखिए जो आपके पास फर्स्ट टाइप की इक्वेशन है उनमें क्या होगा, सिर्फ आपको पी और क्यू के ही फंक्शन दे रखे होंगे, जैसे under root P under root Q और कांस्टेंट टर्म दिए हुए होंगे, मतलब और कुछ आपको वहां पर मल्टीप्लाई वगैरह में या कहीं भी दिया हुआ नहीं होगा। जब पी और क्यू का फंक्शन होगा तो देखिए आप क्या करेंगे, अपनी तरफ से सॉल्यूशन मानेंगे z equals to A x plus B y plus C. अब देखिए आपको करना क्या है, पी की जगह ए की वैल्यू रखनी है, क्यू की जगह बी की वैल्यू रखनी है और बी की वैल्यू को आपको एक ही टर्म में निकालना है। जब आपने इक्वेशन वन में रखी हो देखिए आपके पास under root B equals to one minus under root A, तो बी की वैल्यू क्या आ गई, one minus under root A का स्क्वायर। तो यानी ये हमारे पास जेड कितना आ गया, solution A x plus B y plus C, तो बी की वैल्यू आपने वन माइनस अंडर स्क्वायर यहाँ पर रख दी। छोटे छोटे क्वेश्चन दो दो नंबर में काफी क्वेश्चन आते हैं ऐसे। अब देखिए दूसरा क्या कहा गया आपसे, ये क्वेश्चन कहा गया solve the partial differential equation, ये आपको दे रखी है। तो आपने देखिए यहाँ पर लिखा वी हैव पार्शियल, दो दो नंबर के बहुत क्वेश्चन आते हैं ये, differential equation, partial differential equation क्या दे रखी है देखिए, P Q equals to P plus Q. देखिए एग्जाम में सबसे पहली बात तो आप इसकी पहचान कैसे करेंगे, आप देख रखे हैं पी एक पावर में, क्यू एक पावर में और एक जगह पी और क्यू मल्टीप्लाई में दे रखे हैं। तो आपने लीनियर के डेफिनेशन में कहा था कि पी और क्यू एक और एक डिग्री में आते हैं और कहीं भी पी और क्यू की मल्टीप्लाई नहीं होती है, पी और क्यू एक डिग्री में आ रहे हैं लेकिन पी और क्यू की मल्टीप्लाई आपको दे रखी है। तो कभी भी ऐसी इक्वेशन मिले जहां पर पी और क्यू की आपकी क्या हो डिग्री एक से मतलब एक से कुछ अदर हो, या फिर कहीं पी और क्यू मल्टीप्लाई में दे रखे हो, तो आप समझ जाते हैं कैसी है, नॉन लीनियर इक्वेशन है। तो कैसी हुई हमारी ये नॉन लीनियर इक्वेशन हो गई, आप समझ गए हैं क्या है, non linear partial differential equation. आप लिख भी सकते हैं अपने हिंट के लिए, which is non linear non linear partial differential equation, which is non linear partial differential equation. तो देखिए non linear partial differential equation है हमारी ये। देखिए आप करते क्या हैं, इसको लिखते हैं of the non linear differential equation of the form, ऐसे लिख दीजिए, इधर लिख दीजिए non linear differential equation of the form, equation of the form, किस फॉर्म की है ये हमारे पास, F P Q equals to zero. कौन सी फॉर्म है देखिए, F P Q equals to zero. ऐसा आप क्यों बोल रहे हैं, क्योंकि आपकी इक्वेशन में सिर्फ पी और क्यू के ही फंक्शन है, इसके अदर और कुछ आपको दिया हुआ नहीं है। तो देखिए आपके पास क्या करेंगे, एफ पी क्यू जीरो आ गई, तो आप लिखेंगे let the solution is, let the Solution is z equals to a x plus b y plus c, z equals to a x plus b y plus c. तो देखिए कितना आ जाएगा फ्रॉम इक्वेशन वन, या लिखिए putting, putting x equal p equals to a and q equals to b in equation one. ये जब आपने देखिए यहाँ पर रखी, इसको आप इक्वेशन सेकंड बोल देते हैं। देखिए क्या है हमारे पास इक्वेशन वन, तो कितनी हो जाएगी A B A plus B, ये आ जाएगी आपके पास, ये आ जाएगी A B equals to A plus B. तो इसका मतलब देखिए क्या हो जाएगा, आप लिखें ए बी माइनस बी, या लिखें, ये लिख लीजिए आप बी की वैल्यू को चूंकि एक ही टर्म में आपको निकालना है तो लिख लीजिए A B minus B equals to A, B आपने कॉमन ले लिया, A minus one equal to A, B की value A upon A minus one, ये आ गई है। तो आप लिखेंगे सॉल्यूशन इज, वहां पर इक्वेशन नंबर सेकंड में लगा देंगे, solution is z equals to a x, b की value a upon a minus one y plus c. ये क्या हो जाएगा, देखिए आपका सॉल्यूशन आपको यहाँ पर मिल जाएगा। देखिए स्टूडेंट आपने क्या करा इस इक्वेशन में, पहला काम तो ये था कि ये चेक करेंगे आप एग्जाम में कि ये लीनियर है या नॉन लीनियर। तो आपने देखा एक डिग्री एक डिग्री, लेकिन पी और क्यू क्या दे रखा है, मल्टीप्लाई में आपको यहाँ दे रखा है। जैसे ही आपको पी और क्यू मल्टीप्लाई में मिला तो आप समझ जाएंगे कैसी है, नॉन लीनियर इक्वेशन है। क्योंकि नॉन लीनियर इक्वेशन की पहचान होती है कि पी और क्यू की डिग्री एक से एक से कुछ अलग होती है, और पी और क्यू अगर मल्टीप्लाई में दे रखे हैं उनकी डिग्री एक से कुछ अलग है तो क्या हो जाती है, नॉन लीनियर। तो आप समझ गए non linear partial differential equation है। और कौन सी फॉर्म वाली है, F P Q equals to zero, क्योंकि केवल पी और क्यू के ही फंक्शन आपको दिए गए। जैसे ही आपको ये मिली आप समझ गए कि सोल्यूशन क्या होगा, सोल्यूशन आपका ये होता है a x plus b y plus. तो आपने क्या देखिए पी की वैल्यू को ए रखा, क्यू की वैल्यू को आपने यहाँ पर बी रख लिया। देखिए ए बी बराबर ये आ गया, बी की value a upon one minus a, तो ये कितना आ गई ए एक्स, बी की value a upon a minus आ गई, और ये क्या आ गई सी। तो देखिए आपके पास कितना सोल्यूशन मिला, ये जो सोल्यूशन मिला है बी की वैल्यू को आपने यहाँ पर लिख दिया है, ठीक है। तो ये आपका आंसर हो गया। अब देखिए आगे और देखते हैं कुछ इसके, कई बार हमें मॉडिफाई करके कुछ इक्वेशन दे दी जाती है, इंपॉर्टेंट फॉर्म है, पहली वाली भी दोनों इक्वेशन एग्जाम में आई हुई है आपकी, कभी कभी कुछ मॉडिफिकेशन करके दे दिया जाता है तो अपने आप में अलग केस है। यहाँ पर देखिए क्या दे रखी है, solve the differential equation x square p square y square q square equal to Z square. तो पहली बात तो जब आप इसकी पहचान करेंगे तो आप देख सकते हैं पी कितने ऑर्डर में है, दो, मतलब ऑर्डर तो दो है, पी, पी का पी तो फर्स्ट ऑर्डर डेरिवेटिव है, डिग्री क्या है दो है, क्यू की डिग्री भी दो है। तो जैसे ही आपने देखा कि डिग्री दो है तो आप समझ गए कौन सी है ये, non linear partial differential equation. तो आपने लिखा we have differential equation, partial differential equation, partial Differential Equation देखिए वो क्या है हमारे पास, ये है x square p square y square q square equals to z square. तो देखिए कितनी हो जाएगी हमारे पास ये x square p square upon z square y square q square upon z square equals to one. या आप बोल सकते हैं एक्स पी अपॉन जेड का whole square y q upon z का होल स्क्वायर। या आप इसको ऐसे ही बोल सकते हैं, कैसे, देखिए x अपॉन जेड, पी क्या होता है del z over del x, इसका होल स्क्वायर, और ये कितना हो जाएगा दूसरा वाला हमारे पास, ये y अपॉन जेड, ये हो जाएगा आपके पास y upon z del z over del x का होल स्क्वायर इक्वल्स टू। तो देखिए ये जो हमारे पास है आपके पास कौन सी फॉर्म की, देखिए पी और क्यू की फॉर्म की है, तो आपने लिखा which is which is non linear non linear partial differential equation partial differential equation of the form of the form f p q equals to zero. क्योंकि देखिए पी और क्यू में ही दे रखी है ये भी, तो देखिए अभी हमारे पास हो गई, तो आप इसका सॉल्यूशन देखिए क्या लिखेंगे, whose solution is, या solution is, let solution is, अपनी तरफ से मान लीजिए सॉल्यूशन इज ये क्या हो जाएगा हमारे पास z equals to a x plus b y plus. अब देखिए ये तो आपने माना हुआ है। अब देखिए ये जो आपके पास दे रखी थी यहाँ पर p और q की फंक्शन में दे रखे नहीं, साथ में x और y मल्टीप्लाई में दे रखे, तो मतलब पहले आपको इसे सिंपल फॉर्म में कन्वर्ट करना पड़ेगा। अब देखिए कैसे करेंगे आप, मान लीजिए देखिए इसको सिंपल फॉर्म में कन्वर्ट करते हैं, लेट ये जो आपके पास होता है डेल जेड ओवर ये del del x upon x, ये किसका डेरिवेटिव होता है डेल एक्स का। तो इसका मतलब क्या हो जाता है, देखिए अगर आप x की वैल्यू निकालें, x क्या आ जाता है हमारे पास log e बेस x। ऐसे ही अगर आप डेल y अपॉन y लिखें तो ये किसका डेरिवेटिव होता है डेल y का, इसका मतलब कैपिटल Y कितना हो जाता है log log y, ये हमारे पास हो जाता है। ऐसे ही हमारे पास जो डेल z अपॉन z है वो क्या हो जाता है डेल z, इसका मतलब z क्या हो जाता है हमारे पास log e base small z हो जाता है। इसको स्मॉल z इस तरीके से यहाँ पर आप लिख लेते हैं, ठीक है। ये थोड़ा सा स्मॉल z को थोड़ा टिल्ट करके बना देते हैं इस टाइप से, ये बना दीजिए आप थोड़ा और इसको अच्छे से, ये ये लिख दीजिए, ये लिख दीजिए डेल छोटा z अपॉन z upon z equals to this, अगर ये है तो ये डेल जेड ये बड़ा वाला हो जाता है। तो इसका मतलब क्या हो जाता है, z equals to log e base x, ये आपको दे रखा है। तो देखिए कैपिटल एक्स अगर एक्स का फंक्शन होता है तो आप ये क्या होता है डेल एक्स अपॉन एक्स, ये क्या होता है डेल वाई अपॉन वाई, ये क्या हो जाता है डेल जेड अपॉन जेड हो जाता है। इसका मतलब capital X log x, capital Y log y, capital Z log. अब देखिए ये जो हमारे पास है इनको हम कन्वर्ट करना चाह रहे हैं नए वेरिएबल्स में, जिससे हमारी इक्वेशन डायरेक्टली आपको दिखने लगे कि कौन सी फॉर्म में है, वही P square Q square equals to one की फॉर्म में आपको दे रखी है। तो देखिए कैपिटल पी का मतलब अगर हम यहाँ पे ले तो कैपिटल पी का मतलब होगा capital del x upon x, जो आप जैसे आप एक्स में कर लेते हैं पार्शियल डेरिवेटिव। तो आपने देखिए यहाँ पर लिखा ये जो हमारे पास है, तो यहाँ पर आप लिखेंगे दिस इम्प्लाई जो आपके पास del z over del x है, तो देखिए वो कितना हो जाएगा हमारे पास, ये जो हमारे पास है, आ, ये जो हमारे पास है capital del z over del x किसके बराबर आ जाएगा, देखिए इसकी वैल्यू अगर आप रखें ये होगा del z over del x upon कितना हो जाएगा, ये जो हमारे पास है del x over del x, या ऐसे लिखें इसको, अगर आप इसको कैपिटल वेरिएबल में ही लिखना चाहते हैं, ये capital del z over del x किसके बराबर हो जाएगा, देखिए del z over small del x और del x over small del x. तो देखिए जेड की वैल्यू कितनी है हमारे पास, जेड कितना है log z, तो जेड कितना है log z, तो log z का करेंगे कितना हो जाएगा वन अपॉन जेड, और ये कितना हो जाएगा हमारे पास ये वाला log z का वन अपॉन जेड और del z over del x one upon z del z over del x. और देखिए आप इसका करेंगे, जब इसका करेंगे नीचे डेल एक्स अपॉन एक्स का, ये कितना आ जाएगा वन अपॉन एक्स आ जाएगा। तो देखिए ये कितना हो जाएगा हमारे पास, log z का करा वन अपॉन जेड कितना हो जाएगा del z over del x, और ये कितना आ जाएगा वन अपॉन एक्स, इसका मतलब ये कितना हो जाएगा x upon z del z over del x. तो आप लिख दीजिए x upon del del z over del x, ये हमारे पास आ गया। सेम वे आप दूसरा लिख लेंगे, सेम वे दूसरा लिखेंगे क्या, del z over del y, तो ये कितना हो जाएगा del z over del y और del y over del y, ये दे रखा है। देखिए y कितना है, ये कितना है डेल जेड का y में करेंगे कितना आ जाएगा one upon y del z over del y, जब y का y में करेंगे कितना हो जाएगा, क्या है y log y, कितना हो जाएगा वन अपॉन कितना हो जाएगा हमारे पास ये y का जब इसमें करेंगे del y over del y तो कितना हो जाएगा ये वन अपॉन log y की वजह से वन अपॉन वाई, और y तो y अपने आप में है ही, तो ये कितना हो जाएगा हमारे पास ये वन अपॉन जेड और del z over del y ये y, तो यानी y upon z del z over del y. देखिए ये जो हमारे पास थे आपने इसको स्मॉल से कैपिटल नोटेशन में लिखिए। अब देखिए कैपिटल नोटेशन में लिख रहे हैं तो अगर डेल डेल एक्स का मतलब क्या होता है, del capital X, del X का एक्स में partial derivative, del Y del Y का वाई में, डेल जेड डेल जेड का जेड। तो इसका मतलब क्या हो, जब इंटीग्रेशन करेंगे कैपिटल एक्स मतलब लॉग एक्स, कैपिटल वाई मतलब लॉग वाई, कैपिटल जेड मतलब लॉग जेड। अब इसको देखिए पूरे को कैपिटल एक्स में कन्वर्ट करना चाहते हैं और दूसरे वाले को पूरा कैपिटल वाई में आप लोग कन्वर्ट करना चाहते हैं। तो कितनी थी हमारे पास ये पी क्यू क्यू स्क्वायर कितनी थी, वाई स्क्वायर क्यू स्क्वायर जो थी हमारे पास ये वाई क्यू क्या होता है, वाई अपॉन जेड, ये ये कर दीजिए इधर, ये कितना हो जाता है हमारे पास वाई अपॉन जेड, इसको जब लिखा आपने तो ये कितनी हो जाएगी हमारे पास del Z over del Y, थोड़ा सा यहाँ पर कर दीजिए del Z over del Y, ये आपने यहाँ लिखा। तो अब देखिए जब del Z over del Y आपने निकाला तो del Z over del Y को किसमें, del Z over del X किसमें कन्वर्ट हो जाएगा, जेड का एक्स में। तो जेड कितना है कैपिटल एक्स लॉग जेड, तो लॉग जेड कितना one upon Z, del Z over del X ये कितना हो जाएगा वन अपॉन एक्स आ जाएगा। देखिए आप ये करते जा रहे हैं, जेड की value small log Z one upon Z del Z over del X ये आ गई। तो और जब एक्स का एक्स में करेंगे तो कैपिटल एक्स क्या है लॉग एक्स, तो वन अपॉन एक्स आ गया। ये ऐसे ये कितना हो गया ऊपर चला गया एक्स अपॉन जेड हो गया del Z over del, same way आपका ये आ गया। तो इसका मतलब so equation one reduces to कौन सी फॉर्म में कन्वर्ट हो जाएगी, देखिए इस फॉर्म में कन्वर्ट हो जाएगी आपकी, ये हो जाएगी del Z over del X का square del Z over del Y का स्क्वायर इक्वल टू वन, यानी capital P square capital Q square equal to one, यानी ये कितनी होगी हमारे पास F capital P Q equals to zero. तो देखिए सॉल्यूशन कैसे लिखेंगे आप, सॉल्यूशन is given by कैसे कैसे लिखेंगे, z इक्वल्स टू, ये कितने लिख लेंगे, z इक्वल्स टू कितना हो जाएगा हमारे पास, कैपिटल ए कैपिटल एक्स कर दीजिए या स्मॉल ए कह लीजिए, small a x plus b y plus c हमारे पास हो जाएगा। जहां पर लिख लीजिए वेयर स्मॉल बी क्या हो जाएगा, देखिए अब जहां पर जब देखिए पी और क्यू की जगह ए और बी रखेंगे तो क्या रखेंगे, putting putting capital P equals to A capital Q equals to B, तो लिखेंगे फ्रॉम इक्वेशन, इसे क्या बोल दीजिए, इसे इक्वेशन नंबर थर्ड बोल दीजिए, इसे इक्वेशन नंबर फोर बोल दीजिए। तो क्या आ जाएगी देखिए हमारे पास ये A square plus B square equals to one, B square equals to one minus A square. तो लिखें सॉल्यूशन इज, सॉल्यूशन लिख दीजिए, solution is z equals to A, A की वैल्यू तो अपनी जगह और कैपिटल एक्स कितना है log e base, capital X की वैल्यू कितनी है लॉग ई बेस एक्स, ये बी, बी की value one minus A square log e base y, capital Y की वैल्यू, और ये हमारे पास सी हो गया। ये हमारा क्या आ गया है आंसर आ गया।
तो आप क्या लिख देंगे, आंसर लिख देंगे। तो देखिए स्टूडेंट यहाँ पर डायरेक्टली हमारे पास इक्वेशन दी हुई नहीं थी उस फॉर्म में, तो आपने पहले इसको कन्वर्ट किया। कन्वर्ट करने के लिए देखिए जो टोटल डेरिवेटिव जिनका आप कंपोजिट फंक्शन का डेरिवेटिव उसका आपने यूज किया। तो आपने देखा, देखिए हमारे पास इक्वेशन तो है, पी और क्यू क्या है, नॉन लीनियर, लेकिन साथ में एक्स और वाई भी दे रखे हैं। आपने दोनों साइड जेड से डिवाइड कर दिया, ये आ गया X P upon this Y Z upon Q. आप जानते हैं पी का मतलब क्या होता है, del Z over del X, Q का मतलब क्या होता है, del Z over del Y. ये आपने अपनी इक्वेशन को यहाँ पर लिखा। अब देखिए ये क्या है, non linear partial differential equation है, एफ पी क्यू बराबर जीरो की, लेकिन डायरेक्टली हमारे पास दी हुई नहीं है। तो आप क्या करेंगे, इनको कैपिटल एक्स और कैपिटल वाई या कैपिटल पी और कैपिटल क्यू में कन्वर्ट करें। तो देखिए डेल जेड डेल, अगर एक्स कैपिटल एक्स एक्स का फंक्शन होता है तो डेल एक्स अपॉन एक्स हो जाता है इसका डेरिवेटिव, ये डेल वाई अपॉन वाई हो जाता है, ये क्या हो जाता है, डेल जेड अपॉन जेड हो जाता है। अब देखिए अगर इंटीग्रेशन करें तो कैपिटल एक्स की value log x, capital Y की और कैपिटल जेड की। तो देखिए अगर आप ये वैल्यू निकालें किसकी, ये जो हमारे पास एक डेरिवेटिव दे रखा है कि अगर आप कैपिटल जेड का एक्स में करें तो क्या आ जाएगा, देखिए जेड का एक्स में और नीचे वाले एक्स का भी एक्स में, तो क्या हो जाएगा, देखिए जेड कितना है log x, तो कितना आ जाएगा वन अपॉन कितना आ जाएगा, जब जेड में कर रहे हैं तो वन अपॉन जेड, और ये साथ में कितना आ जाएगा नीचे एक्स आ जाएगा, ठीक है। तो del Z over del X आपके पास और आएगा, log z का वन अपॉन जेड, अब जेड को आपने मानी तो लिया एक्स है तो नहीं, तो साथ में पार्शियल डेरिवेटिव और होगा, नीचे है तो एक्स, एक्स का फंक्शन नहीं, एक्स की वैल्यू log x है, वन अपॉन एक्स हो गया, ये हो गया। तो ये कितना आ गया हमारे पास एक्स अपॉन जेड, यानी ये किसकी वैल्यू हो गई, del Z over del X, जिसको आप क्या बोल देते हैं, कैपिटल पी भी बोल देते हैं। ऐसे ही जब आपने del Z over del Y निकाला तो जेड का वाई में करा तो जेड को log z कितना है, जेड कितना है, आपने अभी भी लिखा log हमारे पास क्या है जेड, log स्मॉल जेड। तो देखिए जेड का करेंगे तो वन अपॉन जेड आ गया, और जब आपने इसका किया तो वन अपॉन जेड, इस स्मॉल जेड ही कहेंगे इसको, ये जो छोटा वाला ही जेड है आपका ये वाला वन अपॉन छोटा वैसे करके लिख देते हैं वन अपॉन स्मॉल जेड। अब देखिए जब जेड वाले का करेंगे तो साथ में क्या, क्योंकि आपने मानी तो लिया है कैपिटल जेड को, एक्स है तो जेड वाई, वाई है तो नहीं, तो del Z over del Y, Y वाले का वाई में करेंगे वन अपॉन, तो ये क्या आ गया capital del Z capital del Z over del X, ये capital del Z over del Y, तो स्मॉल नोटेशन से कैपिटल में कन्वर्ट हो गए, तो एफ पी क्यू इस फॉर्म की इक्वेशन बन गई। अब देखिए इसके बाद आपने क्या करा, इसका सॉल्यूशन इस तरीके से मान लिया, स्मॉल जेड इक्वल्स टू this, तो ए स्मॉल ए, अब पी की जगह क्या रखते थे आप, स्मॉल पी की जगह क्या रखते थे, स्मॉल ए, स्मॉल बी की जगह स्मॉल क्यू की जगह स्मॉल बी, तो आपने कैपिटल पी की जगह स्मॉल ए, कैपिटल क्यू की जगह स्मॉल बी रखा, A square plus B square बना के B equal to one minus A square, solution हमारे पास ये आ गया। अब देखिए सोल्यूशन ये आया तो कैपिटल एक्स कितना है हमारे पास, यहाँ पर लिख दीजिए सिंस कैपिटल एक्स कितना है log e base x, solution तो ये आ रहा था capital X log e base x है, ए की वैल्यू है बी की वैल्यू आ गई, कैपिटल वाई कितना है log ई बेस वाई हमारे पास है, तो उनकी वैल्यू आपने यहाँ रखी आपको। अब देखिए दूसरे टाइप को हम पढ़ते हैं, दूसरा टाइप क्या होता है हमारे पास, लिखेंगे आ, Non linear non linear partial differential equation partial differential equation of of form of second kind second kind. तो देखिए वो क्या होती है, वो हमारे पास इस फॉर्म में दी हुई होती है, दो ही ज़्यादा जनरली जनरली पूछी जाती है आपसे। ये होती है हमारे पास P X plus Q Y plus F P Q equals to zero. मतलब पी के साथ यानी फर्स्ट ऑर्डर डेरिवेटिव के साथ एक्स मल्टीप्लाई में होगा, क्यू के साथ वाई, और बाकी सारे फंक्शन क्या होंगे, पी और क्यू के फंक्शन होंगे। ठीक है, तो इसमें भी सॉल्यूशन हम क्या करते हैं, सॉल्यूशन हमें मिलता है, सॉल्यूशन मिल जाता है जेड इक्वल्स टू एक्स की जगह क्या, ए की जगह क्या, क्या रख देते हैं, पी की जगह ए और क्यू की जगह क्या रख लेते हैं, बी रख लेते हैं, आपको सिंगल सॉल्यूशन मिल जाता है। ठीक है, कैसे मिलेगा देखिए हमारे पास क्वेश्चन दे रखा है, ये बड़ा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, एग्जाम में आया हुआ क्वेश्चन है। तो आपने लिखा, देखिए पहचान जब आप करेंगे, देखिए एक ऑर्डर वाली एक ऑर्डर वाली, यहाँ पर आपको पी और क्यू का क्या दे रखा है, स्क्वायर दे रखा है। इस स्क्वायर को आप पूरा कर लीजिए, अपने आप में पूरा ही स्क्वायर है, मैं यहीं तक बढ़ा देता हूँ, ये पूरा स्क्वायर है यहाँ तक। तो देखिए क्या दे रखी है ये, तो यहाँ पर देख रहे हैं पी का भी स्क्वायर है, क्यू का भी स्क्वायर है, यानी नॉन लीनियर इक्वेशन आपकी हो गई। जब भी आपकी इक्वेशन की डिग्री मतलब एक से डेविएट होती है, मतलब आधी आ जाए, चाहे वो एक से ज़्यादा हो जाए, तो क्या हो जाती है, नॉन लीनियर। या पी और क्यू की मल्टीप्लाई मिल जाए तो क्या हो जाती है, नॉन लीनियर हो जाती है। नॉन लीनियर इक्वेशन है, तो आपने लिखा we have partial differential equation, partial differential equation क्या है देखिए हमारे पास, z equals to P x plus Q y under root one plus P square plus Q square, P square plus Q square. तो आपने लिखा which is, which is non linear, non linear partial differential equation, partial differential equation of the form, of the, of the form, किस फॉर्म की है देखिए, ये हमारे पास फॉर्म की है z equals to P x plus Q y और क्या है एफ पी क्यू। मतलब क्या है यहाँ पर पी के साथ एक्स यानी फर्स्ट ऑर्डर डेरिवेटिव के, क्यू के साथ क्या है वाई है, यानी first order derivative with respect to y के साथ में, और साथ में पी और क्यू के बाकी फंक्शन दिए हुए हैं। तो देखिए बड़ा इजी केस होता है, दो नंबर में आती है इसकी इक्वेशन। तो आप क्या लिख सकते हैं यहाँ पर, putting P equals to A and Q equals to B in equation one. तो देखिए यहाँ पर आपने P की वैल्यू को A रख लिया, Q की वैल्यू को B रख लिया। देखिए सॉल्यूशन क्या मिल जाएगा आपको, सॉल्यूशन मिल जाएगा क्या, solution is.
Solution is z equals to, तो क्या मिल जाएगा, देखिए p की जगह a रख दिया आपने तो क्या मिल गया, पी एक्स की जगह ए एक्स, आपने y की जगह q रख दिया तो क्या मिल गया, देखिए b y plus under root one plus a square plus, ये क्या हो गया है आपका ये सोल्यूशन। तो स्टूडेंट देखिए बड़ा सिंपलेस्ट केस होता है, लेकिन इसके इसके काफी क्वेश्चन आते हैं, दो नंबर का क्वेश्चन एवरी ईयर यहाँ से आता ही है, तो बड़ा ईजी केस है। क्या करें आप देखिए, पहले तो बस अपनी इक्वेशन की पहचान कर लीजिए। देखिए नॉन लीनियर मैंने बताया कि P और Q की डिग्री अगर हमें कहीं एक से अदर कुछ दे रखी है, चाहे वो आधी दे रखी है, चाहे वो एक से ज़्यादा दे रखी है, या कहीं P और Q की मल्टीप्लीकेशन आपको दे रखी है, तो आप समझ जाएंगे इक्वेशन कैसी है, non linear partial differential equation. तो नॉन लीनियर की देखिए आप फॉर्म भी पहचान लीजिए कौन सी है। जनरली हमने कहा दो फॉर्म से आती है, पहली वाली हम आपको करा चुके हैं जहाँ पर खाली एफ क्या था, पी और क्यू का फंक्शन था, एक में आपको कैपिटल पी और क्यू का ही बना के दिखा दिया था, अपने आप में एडवांस क्वेश्चन था। यहाँ पर आपने देखा, देखिए ये जो आपके पास इक्वेशन दे रखी है P x plus Q Y, और किसमें बाकी क्या है जो साथ में दिया गया है पी और क्यू का फंक्शन, आप समझ गए सेकंड टाइप के। सेकंड टाइप की जब आपने जज कर ली तो आप क्या करते हैं, कुछ नहीं करते, बड़ा आसान सा काम है। इस फॉर्म की आपके पास इक्वेशन आई कि पी की जगह ए रखी और क्यू की जगह बी रखी, आसानी से आपको सोल्यूशन मिल जाता है। वही काम आपने यहाँ किया कि पी की जगह ए रख लिया और क्यू की जगह बी रखा, इजीली आपको ये सोल्यूशन यहाँ पर मिल गया। आइए स्टूडेंट आगे बढ़ते हैं। आज का एक और क्वेश्चन आपके सामने, solve the partial differential equation ये दे रखी है। और कभी कभी देखिए इसमें एक लाइन और ऐड कर देते हैं आगे, इसको और ज़्यादा इंटरेस्टिंग बनाने के लिए, इसको और ज़्यादा बेहतर क्वेश्चन बनाने के लिए ये भी लिख देते हैं आगे, also find singular solution, also find singular solution. तो देखिए सिंगुलर सॉल्यूशन में हमें क्या करना होता है, लाइन में इसी क्वेश्चन में बढ़ा रहा हूँ। सिंगुलर सॉल्यूशन में आपको कॉन्स्टेंट्स की वैल्यू भी निकाल कर लगानी होती है, मतलब आर्बिट्रेरी कॉन्स्टेंट को एलिमिनेट करना होता है। देखिए पहली बात तो जब आपने इक्वेशन देखी है P x Q Y, P भी एक, एक, एक डिग्री में, क्यू भी एक डिग्री में, लेकिन इक्वेशन के अंदर पी और क्यू की मल्टीप्लाई आपको दे रखी है। तो देखिए प्रीवियस क्वेश्चन जो आपने करे थे उनमें क्या था, खाली पी और क्यू के फंक्शन दे रखे, साथ में और कोई फंक्शन नहीं था। लेकिन जो सेकंड टाइप है उसमें क्या है, पी और क्यू के साथ में फंक्शन, मतलब पी और क्यू का फंक्शन होने के साथ साथ पी के साथ एक्स भी है और क्यू के साथ वाई भी आपको दे रखा है। तो आपने लिखा इसके सॉल्यूशन में यहाँ पर लिखिए इसका सॉल्यूशन, आपने लिखा solution, we have partial differential equation, partial differential equation. देखिए Partial Differential Equation क्या है हमारे पास, वो है हमारे पास z equals to p x plus q y equals to p q। आपने इक्वेशन वन क्या दी, तो आपने लिखा which is, which is non linear, non linear partial differential equation, partial differential equation, partial differential equation of the form, किस फॉर्म की है देख लीजिए, इस फॉर्म की है P x plus Q Y F is function of P Q equals to zero कह दीजिए या जेड में बोल दीजिए, जेड इक्वल्स टू दिस, इस फॉर्म की आपको इक्वेशन ये दे रखी है। देखिए जैसे ही आपको इस फॉर्म की इक्वेशन मिलती है तो बड़ा आसान काम हो जाता है। आप क्या रखते हैं, पी की जगह ए रख लीजिए, क्यू की जगह बी, तो आपने रखा putting P equals to A, Q equals to B in equation first, ये आपने इक्वेशन नंबर फर्स्ट में यहाँ पर रख लिया। देखिए क्या मिल जाएगा आपको, सोल्यूशन मिला z equals to A x plus z equals to A x plus B y, और साथ में क्या दे रखा है आपको देखिए ए बी यानी पी क्यू यानी ए बी आपको दे रखा है। देखिए ये आपका सोल्यूशन बन गया। अब देखिए आपको क्या चाहिए इसके साथ साथ, ये तो आपका सोल्यूशन बन गया, आपको ये चाहिए सिंगुलर सोल्यूशन चाहिए। तो देखिए सिंगुलर सोल्यूशन बात क्योंकि लास्ट ईयर एग्जाम में क्वेश्चन आ गए तो एक लाइन बढ़ा दी थी कि सिंगुलर सोल्यूशन भी निकाली। तो सिंगुलर सोल्यूशन कोई नई बात नहीं है, आपको क्या करना है, आर्बिट्रेरी कॉन्स्टेंट्स को रिमूव करना है। तो आप लिखिए partially differentiating, partially differentiating equation second with respect to a, a की रेस्पेक्ट में करा। तो देखिए लेफ्ट हैंड साइड में जीरो आ गया, इधर कितना आ गया आपके साथ ये एक्स आ गया, और प्लस कितना आ गया आपके पास ये बी आ गया। इक्वेशन नंबर थर्ड आ गई आपके पास ये। अगेन क्या करें पार्शियली, इससे आप क्या कह सकते हैं, इसका आपको मतलब क्या मिला कि बी की वैल्यू क्या आ गई है, माइनस एक्स आ गई। ऐसे ही करिए इसका differentiation, partially differentiating equation second with respect to small b, तो बी के रेस्पेक्ट में करेंगे तो लेफ्ट हैंड साइड में जीरो, ये भी जीरो, ये वाई आ गया और ये कितना आ गया ए आ गया। तो यानी यहाँ से आपको आ, इसकी ए की वैल्यू कितनी मिल गई है, यहाँ से ए की वैल्यू आपको कितनी मिल गई है, माइनस वाई मिल गई। जैसे ही देखिए आपको कॉन्स्टेंट्स की वैल्यू मिली, ए की वैल्यू क्या मिल गई आपको माइनस वाई, बी की वैल्यू क्या मिल गई आपको माइनस एक्स। तो आप लगा दीजिए इक्वेशन नंबर सेकंड में, तो आप लिखेंगे putting the value of putting the value of small a and small b in equation second. तो देखिए सेकंड में रखेंगे, इसकी वैल्यू माइनस एक्स, इसकी वाई, तो पहला कितना बन गया देखिए हमारे पास में ए की वैल्यू क्या आई है माइनस वाई, तो क्या आ जाएगा हमारे पास ये माइनस एक्स वाई, तो z equals to minus x y ये हमारे पास आ गया। और दूसरा कितना आ गया हमारे पास देखिए बी वाई है, तो बी की वैल्यू कितनी है हमारे पास माइनस एक्स, तो ये भी कितना हो गया हमारे पास ये आ, ये कितना बन जाएगा माइनस एक्स वाई, ये भी कितना बन गया माइनस एक्स वाई, क्योंकि बी की वैल्यू कितनी मिली थी आपको माइनस का एक्स मिली थी, और ए की वैल्यू कितनी मिली थी माइनस का वाई, और ये कितना आ जाएगा ए बी, तो ये कितना आ जाएगा प्लस का ए बी, तो यानी ये कितना हो जाएगा प्लस का एक्स वाई आपके पास हो जाएगा। तो यानी सोल्यूशन कितना मिला z equals to minus x y. तो आप लिखेंगे which is required singular solution, which is required singular solution, ये आपका रिक्वायर्ड सिंगुलर सॉल्यूशन आपको मिल। देखिए आपने क्या क्या करा, इस इक्वेशन में एक थोड़ा सा नया काम जोड़ दिया गया था कि सिंगुलर सॉल्यूशन निकाले। तो आपने पहले तो वही देखा कि आपके पास कौन सी फॉर्म की आ गई, P x plus Q y equals to this, P और क्यू की मल्टीप्लाई है तो आप ऐसे ही समझ जाएँगे क्या है, नॉन लीनियर इक्वेशन। तो इसमें आप समझ जाते हैं कि एक्स की जगह ए रखना है, वाई की जगह बी रखना है, आपने सोल्यूशन अपना निकाल दिया। कौन सी फॉर्म की आई, P x plus Q y equals to function of P Q. तो आपने जैसे ही रखा तो एक तो आपका सोल्यूशन ये आ गया, ये तो आपका जनरल सोल्यूशन है। जनरल सोल्यूशन से आपको क्या बनाना है, सिंगुलर सोल्यूशन। तो क्या करेंगे, देखिए आर्बिट्रेरी कॉन्स्टेंट्स को आपको रिमूव करना है। तो रिमूव कैसे करेंगे, आप क्या करिए, जो सोल्यूशन आया उसका एक बार पहले कांस्टेंट के रेस्पेक्ट में पार्शियल डिफरेंशिएशन कर दीजिए। वो आपने क्या देखिए बी की वैल्यू आपको कितनी मिल गई है, ए के रेस्पेक्ट में करने पर ये एक्स मिला और ये कितना मिला आपको, ये बी मिला, तो आपको कितना मिला, बी की वैल्यू माइनस एक्स। ऐसे ही सेम वे जब आपने differentiation with respect to b किया तो इसकी वैल्यू ए की वैल्यू माइनस वाई आ गई, यहाँ माइनस वाई रखी माइनस का एक्स वाई, यहाँ बी की वैल्यू माइनस एक्स रखी माइनस का एक्स वाई, ए की वैल्यू माइनस का एक्स, बी की वैल्यू माइनस का वाई, तो कितनी हो गई एक्स वाई, एक एक्स वाई से एक एक्स वाई कैंसिल हो गया, जेड की वैल्यू माइनस एक्स। तो स्टूडेंट ये आपका सेकंड टाइप की भी हो गई है। तो आपके पास देखिए जो दो नंबर के क्वेश्चन आते हैं वो यहीं से आजकल ज़्यादा पूछे जा रहे हैं। तो हमने आपको काफ़ी मात्रा में यहाँ क्वेश्चन करा दिए हैं कि फर्स्ट और सेकंड टाइप की अगर इक्वेशन मिलेगी, एडवांस क्वेश्चन भी आपको करा दिए हैं। अब देखिए स्टूडेंट एक छोटा सा मेथड और होता है आपका कोशी मेथड, या फिर कह लीजिए method of Cauchy method of characteristic. तो देखिए इसमें करते क्या है, हमारे पास जो आज का ये और इस यूनिट का भी लास्ट टॉपिक है, छोटा सा टॉपिक है, दो नंबर का क्वेश्चन यहाँ से आ जाता है, Cauchy method of characteristic, characteristic, Cauchy's method of characteristic. देखिए इसमें करते क्या है, हमारे पास जो भी इक्वेशन होती है तो आप अपनी ऑक्सिलरी इक्वेशन लिखते हैं किस फॉर्म में, तो ऑक्सिलरी इक्वेशन आपको कुछ इस फॉर्म में मिलती है, डी एक्स डी वाई और इधर क्या आ जाता है, डी यू आ जाता है, इसके नीचे पी आ जाता है, इसके नीचे क्यू आ जाता है और इसके नीचे आर आ जाता है। तो देखिए हमारे पास क्या होती है ऑक्सिलरी इक्वेशन, तो क्या कब लिखते हैं, यहाँ पर लिख लीजिए we have equation, we have partial differential equation इस फॉर्म में कि P x plus Q y equals to. तो देखिए पी क्या होता है, देखिए यहाँ पर एक्स का कोफिशिएंट, क्यू क्या होता है, वाई का कोफिशिएंट और आर क्या होती है जो हमारे पास राइट हैंड साइड होती है। देखिए एक्स के नीचे पी रखते हैं, वाई के नीचे क्यू और डी यू के नीचे क्या ले लेते हैं, आर यहाँ पर ले लेते हैं। यू भी क्या होता है, एक्स और वाई का ही कोई फंक्शन। देखिए इस कैसे करते हैं इसमें, देखिए हमें सोल्यूशन, हमें इक्वेशन दे रखी है यू। देखिए इस जो मेथड के क्वेश्चन है वो जनरली नाम से ही पूछे जाते हैं, क्योंकि इनको करने के और भी तरीके हो सकते हैं, इसलिए नाम से ही पूछ लिया जाता है। क्वेश्चन में भी लिखा हुआ है use Cauchy's method of characteristic to solve the partial differential equation, ये आपको दी हुई है, ठीक है। तो ये आपको करनी है इसका सोल्यूशन। तो पी एक्स क्यू वाई के साथ में जो राइट हैंड साइड में आपकी आर हो जाएगी। तो जनरली जो आपका ये वेरिएबल है पी होता है, क्यू होता है, तो यहाँ पर आप सिंपली इसको लिख दें पी एक्स क्यू एक्स भी ना लिखें, सीधा लिख दें P plus Q equals to R, तो ये आपके पास आ जाएगी फर्स्ट ऑर्डर डेरिवेटिव। तो देखिए क्या करा आपने यहाँ पर, ये लिखा, ये लिखा we have.
partial differential equation. Partial इसको लगाने का भी थोड़ा तरीका होता है, डिफरेंशियल इक्वेशन। देखिए वो क्या है हमारे पास, ये है del u over del x, del u over del y, del u over del y equals to x plus y. आप इसको कैसे लिख सकते हैं, which can be written as, which can be written as p plus q equals to r, ये आपके पास आ गई, ठीक है, p plus q equals to x plus y, ठीक है। तो आपके पास ये क्या होगी, तो आप लिखेंगे आप Cauchy auxiliary equation, auxiliary equation. देखिए कोशी ऑक्सिलरी इक्वेशन आप कैसे लिखते हैं, आप dx के नीचे p की वैल्यू रखेंगे तो वो कितनी आई, p का कोफिशिएंट रखेंगे तो वो कितनी आ गई आपके पास वन, dy के नीचे q का कोफिशिएंट रखेंगे वन, और ये रखेंगे du के नीचे क्या रखेंगे, जो r की वैल्यू आपको दे रखी, ठीक है। तो यहाँ जो ऑक्सिलरी इक्वेशन में आपने ये लिखे तो आप यहाँ पर क्या लिख लें, अगर ये आपको वन दे रखा है तो इस तरीके से, क्यू के साथ वन दे रखा है इस तरीके से, तो ऑक्सिलरी इक्वेशन क्या होती है ना, कोफिशिएंट होती है वन वन, इस तरीके से ये आपके पास आ जाता है। डी यू के नीचे क्या आ जाता है, आर आ जाता है, इस तरीके से आप लिख, तो ये आप लिख। अब देखिए दो दो को लेकर सॉल्यूशन करते हैं, टेकिंग वेरिएबल सेपरेबल फॉर्म से, taking first two terms, first two term together, दो टर्म को साथ में लेकर चल रहे हैं, तो देखिए क्या मिला, dx upon one d y upon one, तो वेरिएबल सेपरेबल हो गए, इसका मतलब dx equals to d y on integrating, on integrating क्या आ जाएगा, x equals to y minus c, इसका मतलब c इक्वल्स टू कितना हो जाएगा हमारे पास, y माइनस एक्स। सी की वैल्यू कितनी आ गई, या c को कह दीजिए क्या, x माइनस वाई, आप यहाँ पर इसको बोल दीजिए, ठीक है। तो क्या बोल दीजिए, देखिए x इक्वल्स टू कितना आ गया हमारे पास, ये डी वाई, ये y आ गया, प्लस में ले लीजिए इंटीग्रेशन जब आपने किया तो इंटीग्रेशन करने पर देखिए आपको क्या मिला, यहाँ पर ये मिला इस तरीके से, ये आपके पास आ गया था वेरिएबल सेपरेबल करने पर, कितना आ गया आपके पास, ये x आ गया और ये कितना आ गया, वन का इंटीग्रेशन y आ गया, और साथ में क्या ले लिया आपने, c ले लिया, तो इसका मतलब c equals to x minus y, ठीक है। c क्या है, कोई एक कांस्टेंट। अब देखिए बाद वाले दो साथ में लेते हैं, taking second and third together, third together, second and third term together, second and करने का देखिए यही तरीका है वेरिएबल सेपरेबल फॉर्म में टर्म टुगेदर। देखिए क्या मिला आपको सेकंड और थर्ड को लेने पर, d y upon one D y upon one d u upon x plus y, ठीक है, ये आपके पास आ गया। अब देखिए इसको भी आप क्या करेंगे, वेरिएबल सेपरेबल करना चाहेंगे तो देखिए क्या हो गया हमारे पास, ये d u equals to x plus y d y. अब देखिए x की वैल्यू यहाँ पर आप यहाँ पर रख लेंगे तो इसका मतलब d u equals to x की वाई यहाँ पर क्या रख लेंगे, y plus c, x, x की वैल्यू यहाँ पर रख दीजिए y plus c plus y d y, तो आप लिख देंगे सिंस x इक्वल्स टू कितना है हमारे पास, x की वैल्यू कितनी आ जाएगी हमारे पास, y प्लस सी आपको यहाँ पर दे रखा है। देखिए कितना आ गया हमारे पास, d u equals to two y plus c d y. तो ऑन इंटीग्रेशन कर दीजिए दोनों side, on integrating, on integrating u कितना आ गया हमारे पास, जो you x Y आ रहा है, देखिए x और y का ही फंक्शन है, वो कितना आ जाएगा टू वाई प्लस सी, तो टू वाई, तो ये कितना आ गया y प्लस, देखिए जब इसका इंटीग्रेशन करेंगे y का तो क्या आ जाएगा, वाई स्क्वायर अपॉन टू आ जाएगा, तो वाई स्क्वायर अपॉन टू यानी y ये यानी कितना आ जाएगा, वाई स्क्वायर आ जाएगा, और ये कितना आ जाएगा सी वाई हमारे पास आ जाएगा। तो ये कितना आ गया, साथ में कांस्टेंट लिख दीजिए, कांस्टेंट कितना आ गया, सपोज ये कितना आ गया कांस्टेंट हमारे पास जी एक्स, ये कितना आ गया कांस्टेंट कितना आ गया सी वन आ गया, ये हमारे पास आ गया। तो देखिए आपने दोनों साइड का इंटीग्रेशन करा इस इक्वेशन को साथ में लेकर, y की x की वैल्यू को आपने यहाँ पर रिप्लेस कर दिया था, x की वैल्यू को आपने क्या लिख दिया था यहाँ पर, ये लिख दिया था, या y की वैल्यू को भी आप लिख सकते हैं, यहाँ चूंकि देखिए y में कर रहे हैं तो y की वैल्यू को लिख दीजिए यहाँ पर, तो y की वैल्यू को आपने क्या लिख दिया यहाँ से, कितना हो गया था y प्लस, सॉरी x की वैल्यू को y प्लस सी, तो टू वाई प्लस सी हो गया, तो इंटीग्रेशन कर दिया तो y square upon two c y आपके पास ही आ गया। अब देखिए जो सी वन है, मान लीजिए एक नया constant, let c one equals to g x plus y, जो भी आपका कॉन्स्टेंट होगा जो राइट हैंड साइड होगी उसके अकॉर्डिंग मान लीजिए, इसका मतलब u x y equals to y square plus, या ऐसे बोल दीजिए वाई प्लस वन, ये वाई प्लस सी, ये कितना आ जाएगा वाई आ जाएगा plus g x plus y, ये हो गया। अब आप लिखेंगे सिंस u कितना है हमारे पास you x zero, जो हमें दिया गया है क्वेश्चन में, कितना दे रखा है you x zero, आपको कितना दे रखा है क्वेश्चन में, जीरो दे रखा है। इसमें कंडीशन लगाएंगे जी इस कांस्टेंट की वैल्यू को निकालने के लिए, तो इसका मतलब हमारे पास कितनी हो गई, u की वैल्यू जीरो हो गई, जब x की जगह x रखा रहने देंगे और y की जगह पर क्या रख देंगे, जीरो रख देंगे। देखिए जीरो प्लस सी ये आपका जीरो हो गया, g और x ये आपके पास आ गया, तो इसका मतलब ये कितना आ गया, जी एक्स इक्वल टू कितना आ गया हमारे पास, जीरो आ गया। देखिए तो फाइनल सोल्यूशन आप क्या लिख देंगे, सोल्यूशन आपके पास कितना बन जाएगा, इसमें वैल्यू लगा दीजिए, सी वन आया था तो आप लिखेंगे from equation one, from equation one solution is, देखिए सॉल्यूशन क्या आ गया? जी एक्स की वैल्यू ज़ीरो आ गई तो इसका मतलब क्या हो गया हमारे पास ये? जी एक्स प्लस वाई भी कितना हो जाएगा? ज़ीरो हो जाएगा। और इसका मतलब क्या हो गया हमारे पास ये? ये जो हमारे पास सोल्यूशन आया था, इसे फ़र्स्ट बोल दिया था, इसको आप इक्वेशन सेकंड बोल दें तो सेकंड इक्वेशन से लिख दें। फ्रॉम इक्वेशन सेकंड सॉल्यूशन कितना आ जाएगा? U x y is constant की वैल्यू क्या लगा दीजिए? ज़ीरो लगा दीजिए। तो ज़ीरो लगा देंगे तो देखिए कितना मिलेगा हमारे पास जी एक्स वाई कितना आ गया ज़ीरो और वाई की वैल्यू भी कितनी आ गई हमारे पास यहाँ पर? वाई की वैल्यू कितनी मिल रही थी? ज़ीरो मिल रही थी। और वो चूँकि एक्स पर मिल रही थी आपको तो जी एक्स वाई आपका ज़ीरो मिल गया तो कितना मिला आपको ये? वाई प्लस सी वाई यानी वाई स्क्वायर प्लस सी ये आपका सोल्यूशन मिल गया। क्या आप ऐसा कह सकते हैं? देखिए, ये सारी जो आपने कंडीशन लगाई u x equals to zero कहाँ पर लगाई? जो हमारा ये सोल्यूशन ऑब्टेन हुआ था। देखिए सोल्यूशन ऑब्टेन करने पर जी एक्स वाई की वैल्यू आपको क्या मिली? कॉन्स्टेंट कितना मिल गया आपको? ज़ीरो यहाँ पर मिल गया। तो देखिए ज़ीरो जैसे ही मिला तो वो कहाँ पर मिला है? वाई इक्वल्स टू ज़ीरो पर आपको सोल्यूशन मिला है, ठीक है? तो बस कांस्टेंट के वैल्यू सी वन को ज़ीरो लगा दिए तो you x Y कितना मिला? Y square plus c y आपको यहाँ पर सोल्यूशन मिल गया। सी की वैल्यू वापस कर दीजिए। सिंस सी कितना था हमारे पास? सी हमारे पास था कितना? सी हमारे पास x माइनस वाई था। सी की वैल्यू को x माइनस वाई लगा दीजिए। तो u x y equals to ये कितनी आ गई? वाई स्क्वायर सी की वैल्यू x माइनस वाई लगाया, y आ गया। तो देखिए you x Y कितना मिलता है आपके पास? ये y square plus x y minus y square y square से वाई स्क्वायर कैंसिल हो गया। तो u x y equals to zero u x y equals to x y ये हमारा सोल्यूशन यही हमारा आंसर है। देखिए स्टूडेंट आपको क्या क्या मिला? कोशी मेथड ऑफ़ कैरेक्टरिस्टिक का आपने यूज़ करना था यहाँ पर। तो कोशी मेथड ऑफ़ कैरेक्टरिस्टिक में देखिए करते क्या है, ये जो भी हमारे पास इक्वेशन होती है इसको आप कंपेयर कर लेते हैं अपनी स्टैंडर्ड फॉर्म से, मतलब P P P plus Q equals to जो भी फंक्शन ऑफ़ एक्स वाई दे रखा हो, और जो ये पी और क्यू के कोफिशिएंट होते हैं उसको ऑक्सिलरी इक्वेशन लिखते हैं। तो एक्स के नीचे पी का कोफिशिएंट, डी एक्स के और डी वाई के नीचे क्यू का और डी यू के नीचे, दो को लीजिए सॉल्व करिए, आपने दोनों को इंटीग्रेशन करके सॉल्व किया तो देखिए हमारे पास इक्वेशन आ गई c equals to x minus y, ये आ गई। अब देखिए बाद वाले दो को लेकर आपने इंटीग्रेशन किया तो हमारे पास ये आ गया, तो इंटीग्रेशन करने पर एक नया कांस्टेंट आया जिसको c1 का, c1 को क्या बोल देते हैं, function of x plus y, जिस जो भी आपको राइट हैंड साइड में दे रखी होगी उसका फंक्शन बना के लिखेंगे। इसके बाद देखिए इस कांस्टेंट की वैल्यू क्या करते हैं, जो हमारे पास इनिशियल कंडीशन दे रखी होती है उससे निकालते हैं। तो u x zero equals to zero initial condition है, इसका मतलब क्या है, यू की वैल्यू जीरो है जब आपकी एक्स की जगह एक्स रखा रहने दो और वाई की जगह जीरो रखें। तो आपने देखा जीरो प्लस जीरो रखने पर जी एक्स की वैल्यू भी जीरो आ गई, इसका मतलब जी एक्स वाई भी आपका क्या आ गया है, जीरो आ गया। तो यानी जी एक्स वाई जीरो आ गया तो फ्रॉम इक्वेशन नंबर सेकंड से आपने सोल्यूशन लिख दिया, जी एक्स प्लस वाई की वैल्यू लिखकर ये आपका सोल्यूशन आया। आप देखिए सी की वैल्यू क्या थी, सी की वैल्यू एक्स माइनस वाई थी, सी की वैल्यू को आपने रिटर्न कर दिया तो आपके पास यू एक्स वाई सोल्यूशन कितना आ गया, एक्स वाई आपको मिल गया। अब देखिए एक छोटा सा क्वेश्चन और है, लास्ट क्वेश्चन है आज का और ये आपकी यूनिट का भी। इसमें भी कोशी मेथड ऑफ कैरेक्टरिस्टिक आपको लगाना है Partial Differential Equation का सोल्यूशन करने के लिए। इसको भी ले लेते हैं। तो आपने लिखा we have partial differential equation.
Partial Differential Equation. तो ये कोशी मेथड नाम से ही मिलता है, del u over del x minus del u over del y equals to zero. इसको p और q की नोटेशन में लिख लीजिए, which can be written as, which can be written as right hand side zero, जल्दी हो जाएगा, ये भी आया हुआ क्वेश्चन है। कितनी मिल जाएगी आपको, p minus q equals to zero. तो आप देखिए क्या लिखेंगे इसकी, कोशी सब्सिडरी इक्वेशन या Cauchy auxiliary equation, auxiliary equation क्या मिलती है देखिए, dx के नीचे इसका कोफिशिएंट लिखिए प्लस वन हो गया, dy के नीचे q का कोफिशिएंट लिखिए माइनस वन हो गया, du के नीचे राइट हैंड साइड लिखिए जीरो हो गया। देखिए टेकिंग फर्स्ट टू टर्म जब आप लेंगे तो देखिए क्या मिलेगा, टेकिंग फर्स्ट टू टर्म, तो देखिए फर्स्ट टू टर्म्स आपने लिए तो क्या आ गया, dx equals to minus dy on integrating both side, दोनों साइड का इंटीग्रेशन करने पर, इंटीग्रेटिंग बोथ साइड्स, दोनों साइड का इंटीग्रेशन करेंगे क्या आ गया, x equals to minus y plus c, इसका मतलब x plus y equal to c। ये आपके पास इक्वेशन नंबर एक आ। अब देखिए बाद वाले दो लेंगे तो आपको पता ही है, taking second and third together, taking second and third term, taking second and third term together, together क्या मिला देखिए आपको, ये क्या मिलेगा, dy minus one du equals to zero, dy minus one du equals to du zero. तो इसका मतलब क्या मिला देखिए आपके पास ये मिल जाएगा du equals to zero, इसका मतलब on integrating both side, on integrating both sides, both sides क्या होगा देखिए ये u आ गया यानी u x y आ गया और ये कितना आ गया हमारे पास c1 आ गया। तो देखिए ये c1 आ गया आपके पास, मान लीजिए let c1 equals to, हमने क्या कहा जिस फॉर्म में आपको दे रखा हो उसी फॉर्म में आपको मानना चाहिए। राइट हैंड साइड आपकी जीरो दे रखी थी तो यहाँ पर क्या करें x माइनस वाई की फॉर्म में जब मानेंगे इसको, जी x माइनस वाई में दे रखी थी इक्वेशन तो x माइनस वाई मान लीजिए, वहाँ x प्लस वाई था x प्लस वाई मान लिया था, तो आपने क्या लिखा यहाँ पर जी x माइनस वाई, ये आपने एक नया कॉन्स्टेंट मान लिया, इसका मतलब u x y equals to g x minus y. अब देखिए हमारे पास इसकी इनिशियल कंडीशन क्या है, इनिशियल कंडीशन आपको ये दे रखी है u x zero equals to x, तो इसमें लगा देंगे इनिशियल कंडीशन जो हमारे पास अभी भी सॉल्यूशन मिला इसमें लगाएंगे। तो देखिए सी वन इसकी वैल्यू क्या रख देंगे, u की वैल्यू जीरो है जब आपके पास किसकी x की वैल्यू क्या है x और y की वैल्यू जीरो है, तो आप लगाएंगे सिंस।
U x zero is equal to zero. तो इसका मतलब हमें क्या मिल जाएगा, ये मिल जाएगा, इसका मतलब जीरो इक्वल्स टू कितना मिलेगा देखते हैं, ये मिल जाएगा जी एक्स माइनस जीरो, यानी कितना मिल जाएगा जी एक्स। तो इसका मतलब यानी g x minus y equals to zero, ये आपको यहाँ पर मिल गया। तो आप लिखेंगे hence solution is, hence solution is, hence solution is, जो आपके पास देखिए सॉल्यूशन आया था वो कितना आया था हमारे पास, ये c one, u x y equals to c one यहाँ पर आपको सॉल्यूशन मिला था। तो अब देखिए सॉल्यूशन ये आया तो सी वन की वैल्यू क्या रखी, जी एक्स माइनस वाई, तो जी एक्स माइनस वाई की वैल्यू क्या रखी, यू एक्स वाई रखने पर कितना मिल रहा है आपको यहाँ पर एक्स वैल्यू मिल, कितनी मिल जाएगी वैल्यू एक्स, तो यानी जी एक्स माइनस वाई भी कितना मिल गया आपको एक्स मिल गया। तो हैंस सॉल्यूशन भी कितना मिल गया u x y equals to x आपका यहाँ पर सॉल्यूशन ये आपको। देखिए यही बड़ा इजी सा क्वेश्चन था, ये भी हमने कर लिया है। देखिए इसमें कुछ नहीं था, बहुत आसान काम था इसमें। तो जब आपने फर्स्ट टू टर्म लिए एक सोल्यूशन मिल गया, दूसरा लिया तो देखिए दूसरे के साथ जब आप ये काम किया आपने तो जब लास्ट वाला लिया तो u x y equals to c one आ गया। सी वन को आपने किस तरीके से रिप्लेस करना है, जैसा आपको कांस्टेंट दे रखा हो, जैसे वहाँ x plus x minus y की फॉर्म में इक्वेशन इस बार थी, वहाँ एक्स प्लस वाई थी तो जी एक्स माइनस वाई मान ली। अब इनिशियल कंडीशन लगाई तो यू एक्स जीरो कितना है हमारे पास, एक्स है, u x zero is x, तो यानी आप क्या रखें, एक्स की जगह एक्स रखा रहने दें तो यू की वैल्यू और वाई की जगह जीरो रखने पर फंक्शन की वैल्यू एक्स है, तो यानी जी एक्स माइनस वाई भी एक्स आ गया, तो यानी यू एक्स वाई किसके बराबर आ गया, एक्स के बराबर। तो स्टूडेंट आज का आपका लेक्चर ये भी समाप्त होता है और इसमें आपको हमने कोशी मेथड ऑफ कैरेक्टरिस्टिक भी करा दिया और साथ ही साथ दो नंबर के जो क्वेश्चन आपके नॉन लीनियर फॉर्म से आते हैं वो भी आपके कवर हो गए। तो स्टूडेंट्स पूरी की पूरी यूनिट्स आपकी कवर हो गई है, इसके अंदर कोई भी टॉपिक आपका स्किप नहीं किया गया है, सारे के सारे टॉपिक आपको पूरी तरह कंप्लीट करा दिए गए हैं। नेक्स्ट लेक्चर से आपके जब हम शुरू करेंगे तो आपकी यूनिट नंबर टू शुरू करेंगे, उसमें क्या होगा, application of partial differential equation करेंगे और उसके जो मेथड है मेन सेपरेशन ऑफ वेरिएबल उसको हम स्टार्ट करेंगे। तो स्टूडेंट नेक्स्ट नेक्स्ट लेक्चर में आपसे फिर से मुलाकात होगी, तब तक के लिए थैंक यू।